सो हे गाइस, कैसे हैं आप सभी? I hope कि आप सभी ठीक होंगे। तो ये है हमारे पास Samsung Galaxy S21 FE। ये स्मार्टफोन लॉन्च हुआ था 2022 जनवरी के अंदर एक्सिनोस processor के साथ में, एक्सिनोस 2100 के साथ में लॉन्च हुआ था। बट उस समय इसके अंदर बहुत ही बड़ी प्रॉब्लम आई जो कि थी हीटिंग इशू। बहुत ही ज़्यादा हीट हो रहा था तो लोगों ने इसको नहीं लिया और जिन लोगों ने लिया था उन लोगों ने सेल कर दिया और दूसरे स्मार्टफोन के ऊपर स्विच कर गए। लेकिन जब ये बात सैमसंग को पता लगी तो भैया उसने जो है एक बहुत ही बड़ा गेम खेला कि ये स्मार्टफोन काफ़ी अच्छा बनाया था उन लोगों ने। तो इन लोगों ने सोचा कि इसका processor जो हम चेंज करते हैं और इसकी जो हीटिंग इशू है वो उस प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। तो इन लोगों ने स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट के साथ में इसको लॉन्च किया 2023 में जुलाई में। तो पचास हजार के आसपास ये फ्लैगशिप लेवल का स्मार्टफोन है। तो उस वक्त कुछ लोगों ने खरीदा क्योंकि उस वक्त प्राइस भी थोड़ा इसका पचास हजार के आसपास था, थोड़ा ज्यादा था और जो प्रॉब्लम पहले थी उस प्रॉब्लम को ध्यान रखते हुए लोगों ने इतना ज्यादा इसको पसंद नहीं किया। बट अभी जो इसकी प्राइसिंग है वो काफी अच्छी हो चुकी है। अभी इसका प्राइस जो चल रहा है वो वन ट्वेंटी एट जीबी वाला स्टोरेज जो वेरिएंट आता है वो आपको तीस हजार के आसपास मिल जाएगा फ्लिपकार्ट के ऊपर। और अगर आप लेते हैं दो सौ छप्पन जीबी वाला, two fifty six GB variant वाला, तो वो पड़ेगा आपको बयालीस हजार रुपए के आसपास। और ये स्मार्टफोन वाकई में बहुत ही जबरदस्त है। बात करते हैं आगे, पहले इसके देखते हैं unboxing. तो ये है हमारा बॉक्स, कुछ इस तरीके का, काफी सिंपल सा। यहाँ पर बड़ा सा एस बना हुआ है, एस सीरीज का हमारा स्मार्टफोन तो एस मिलेगा। एंड यहाँ पर galaxy S twenty one F E five G लिखा हुआ है। एंड बॉक्स काफी पतला सा है, तो देखने में पता लगता है कि इसके अंदर हमें चार्जर वगैरह नहीं मिलने वाला। सो लेट्स गो अनबॉक्स करते हैं। तो ये है हमारा ग्रेफाइट कलर, जो कि ब्लैक ब्लैक सा, मतलब हम लोग तो ब्लैक ही बोलेंगे नॉर्मली, बट कंपनी अलग अलग नाम देती हैं। तो यहाँ पर हमें इसके अंदर क्या कुछ देखने को मिलता है देखते हैं। तो यहाँ पर हमें कुछ डॉक्यूमेंटेशन, क्विक स्टार्ट गाइड वगैरह, एंड यहाँ पर हमें U S B type C to type C cable देखने को मिल जाती है हमारी। तो स्मार्टफोन वैसे हमारा काफ़ी प्यारा लगता है। बैक जो है वो प्लास्टिक है एंड साइड फ्रेम जो है वो एल्युमिनियम फ्रेम है। वैसे इसके बारे में हम ज़्यादा बात नहीं करेंगे क्योंकि काफ़ी पुराना लॉन्च है। इसके फिजिकल ओवरव्यू के बारे में आप सबको पता ही होगा। बात करेंगे डिस्प्ले के बारे में तो यहाँ पर 6.4 इंच की डायनेमिक अमोलेड 2x display इसके अंदर देखने को मिलती है। Full H D plus display, H D R ten का support and Widevine L one certification का सपोर्ट भी इसके अंदर आपको देखने को मिल जाता है। और मेरा ऐसा मानना है कि जो अमोलेड डिस्प्ले होती है वो सैमसंग के स्मार्टफोन के अंदर ही अच्छी लगती है। उसके कलर्स वगैरह जो है वो सैमसंग के स्मार्टफोन के अंदर ही निकल के आते हैं। नो डाउट आपको डिस्प्ले क्वालिटी बहुत ही जबरदस्त मिलने वाली है, कलर्स वगैरह बहुत ही अच्छे मिलने वाले हैं। अगर हम बात करें आउटडोर विजिबिलिटी की तो यहाँ पर जो है हमें 1200 निट्स की मैक्सिमम ब्राइटनेस मिलती है। सो नो डाउट अगर आप बाहर भी इसको यूज करते हैं तो कोई दिक्कत नहीं होने वाली। और ये जो वेरिएंट हमारे पास वो है eight G B RAM, two fifty six G B storage वाला variant, L P D D R five X की RAM इसके अंदर देखने को मिल जाती है and U F S three point one की स्टोरेज इसके अंदर देखने को मिलती है। इसके अंदर हमें देखने को मिलता है स्नैपड्रैगन ट्रिपल एट का processor, जो कि मैं आपको पहले ही बता चुका हूँ। और आपके डेली टास्क में ये स्मार्टफोन कहीं पर भी अटकने वाला नहीं है। एड्रीनो सिक्स हंड्रेड सिक्सटी का आपको जी पी यू इसके अंदर देखने को मिलता है और ये वाकई में processor बहुत ही तगड़ा है। गेमिंग वगैरह आप बहुत ही अच्छे से यहाँ पर कर सकते हैं, काफ़ी अच्छी गेमिंग हो जाती है। एंड गेमिंग के बारे में हम इसके ऊपर एक प्रॉपर डेडिकेटेड वीडियो लेकर के आएंगे। सो अगर आप इसके ऊपर गेमिंग करना चाहते हैं, गेमिंग के लिए इंटरेस्टेड हैं, तो आप उस वीडियो को वॉच कर लेना। अगर हम बात करें यहाँ पर बैटरी डिपार्टमेंट के बारे में तो यहाँ पर जो बैटरी दी गई है वो forty five hundred M की बैटरी दी गई, जहाँ पर 25 वॉट की फास्ट चार्जिंग का सपोर्ट मिलता है। जैसा कि आपको पता है कि बॉक्स के अंदर चार्जर नहीं मिलने वाला, तो आपको अलग से 25 वॉट का फास्ट चार्जर खरीदना पड़ेगा सैमसंग का। और इसके अंदर 15 वाट की वायरलेस चार्जिंग का भी सपोर्ट मिलता है एंड 5 वाट का रिवर्स चार्जिंग का भी सपोर्ट मिलता है। फ्लेक्सिबल लेवल वाले फीचर भी आपको देखने मिल जाते हैं, जैसे कि एनएफसी हो गया, सैमसंग डेक्स हो गया, या फिर सैमसंग वॉलेट हो गया, या फिर कॉल रिकॉर्डिंग हो गया। बात करें अगर सॉफ्टवेयर के बारे में तो वैसे तो ये एंड्रॉइड 13 के ऊपर आता था, बट अभी जब मैंने इसको परचेस किया तो ये एंड्रॉइड 14 के अंदर मुझे मिला है out of box and one U I six point zero मिला है। और अगर हम बात करें अपकमिंग अपडेट्स के बारे में तो यहाँ पर जो है आपको चार साल तक मेजर अपडेट, बड़े अपडेट मिलते रहेंगे जो एंड्रॉइड के हैं, एंड फाइव ईयर आपको सिक्योरिटी अपडेट मिलते रहेंगे। बात करें कैमरे के बारे में तो यहाँ पर बैक साइड में ट्रिपल कैमरा सेटअप देखने को मिलता है, जहाँ पर मेन कैमरा आपको ट्वेल्व एमपी का मिलेगा एंड ट्वेल्व एमपी का वाइड एंगल कैमरा देखने को मिलेगा। एट एमपी का यहाँ पे टेलीफोटो लेंस दिया गया है और जो मेन कैमरा है वो ओ I support के साथ में आता है, तो वीडियोस वगैरह काफी स्टेबल आपकी रिकॉर्ड होने वाली है। एफ है, फैन एडिशन है, सो यहाँ पर कुछ चीज़ें आपको कम मिलेंगी, बट आपको कैमराज के अंदर जो है कोई कमी देखने को नहीं मिलेगी। कैमरा आपको जो है प्रॉपर फ्लेक्सिबल लेवल वाले मिलेंगे। एंड फ्रंट कैमरे की बात करें तो फ्रंट कैमरा यहाँ पर थर्टी टू एमपी का देखने को मिल जाता है, जो कि सेल्फी कैमरा है। और आप यहाँ पर इसे कैमरे से यूएसडी वीडियोस भी रिकॉर्ड कर सकते हैं, बैक एंड फ्रंट दोनों कैमरे से। और यहाँ पर जो टाइप सी पोर्ट मिलता है ये आपको थ्री पॉइंट टू जेन वन का मिलता है, सो आप यहाँ पर एच डी एम आई कनेक्ट करके सैमसंग डेक्स का लाभ उठा सकते हैं। और ये जो इसका बैक पैनल है ये पॉलीकार्बोनेट से बना हुआ है, सो यहाँ पर जो आपको फिंगरप्रिंट्स कैप्चर होते हुए नजर आएंगे। यहाँ पर आपको बैक कवर यूज़ करना पड़ेगा। इन डिस्प्ले फिंगरप्रिंट मिलता है और ये काफ़ी अच्छे तरीके से वर्क करता है, जितनी बार फिंगर लगाते हैं अनलॉक हो जाता है। आई पी सिक्सटी एट की रेटिंग इसके अंदर देखने को मिल जाती है, सो आपका फ़ोन जो है वो बारिश वगैरह में थोड़ा बहुत भीगता है तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। वैसे अगर आपका फ़ोन पानी से ख़राब होता है तो इसकी कोई वारंटी नहीं होती है। जैसे कि ये फाइव जी स्मार्टफोन है तो इसके अंदर हमें तेरह फाइव जी बैंड देखने को मिलते हैं और फाइव जी बहुत ही अच्छे तरीके से वर्क करता है। यहाँ पर स्पीड टेस्ट भी देख सकते हैं, काफ़ी अच्छी खासी स्पीड निकल के आ रही है जियो की। और इसके अंदर आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट भी देखने को मिल जाता है। एंड यहाँ पर दो ऑप्शन देखने को मिल जाते हैं, स्टैंडर्ड एंड हाई। स्टैंडर्ड के अंदर आपको सिक्सटी हर्ट्ज़ का मिलेगा एंड हाई के अंदर आपको वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट देखने को मिलेगा। स्क्रॉलिंग वगैरह बहुत ही स्मूथ हो जाती है यहाँ पर। और यहाँ पर आपको देखने को मिलता है डुअल सिम स्लॉट, जहाँ पर आप दो सिम कार्ड यूज़ कर सकते हैं। मेमोरी कार्ड लगाने का ऑप्शन यहाँ पर आपको नहीं मिलेगा। अब स्पीकर टेस्ट कर लेते हैं।
एमे खेले वाला ऑनलाइन गेम बा हमरा ढोढ़िया में बत्तीस जीबी RAM बा।
तो स्पीकर की क्वालिटी ठीक ठाक है वैसे, स्टीरियो स्पीकर यहाँ पर देखने को मिल जाते हैं, एक ऊपर की साइड में एंड एक नीचे देखने को मिलता है। तो बात करते हैं इसके मेन लफड़े के बारे में, मतलब आई I mean mean, जो हीटिंग इशू था वो अभी कैसा है, मतलब जो एक्सिनोस के साथ में था और अभी जो हम ये ट्रिपल एट वाला यूज़ करें स्नैपड्रैगन वेरिएंट, सो इसके अंदर हीटिंग इशू है या फिर नहीं है। तो मैं आप सभी को बता दूं कि इसको मैंने कल परचेस किया था और कल मैंने इसको एक्टिवेट किया था। ऑफलाइन मैंने परचेस किया था तो मुझे एक्टिवेट करना पड़ गया। एक्टिवेट जब मैं कर रहा था तब मुझे थोड़ी सी प्रॉब्लम लगी फर्स्ट टाइम, क्योंकि ये स्मार्टफोन एक्टिवेट हो रहा था तो एक्टिवेट करते वक्त इसका जो यू आई है वो ऑप्टिमाइज हो रहा था, तो उस वक्त जो है थोड़ा सा हीट हुआ था। सारी चीजें अपनी जगह पे सेटअप एंड सारे ऐप्स वगैरह को अपडेट कर रहा था, तो उस वक्त जो है थोड़ा सा हीट हुआ था। तो मुझे थोड़ा सा डर लगा कि ऐसा तो नहीं हीटिंग इशू आएगा, लेकिन ऐसा कुछ नहीं हुआ। मैंने काफी देर तक इसको यूज किया, मैंने चार्ज भी किया हंड्रेड परसेंट करके, उसके बाद इसको जो है बीस परसेंट के ऊपर लाया, ड्रेन किया। मैंने लगातार इसको यूज किया करीब तीन से चार घंटे, बट मुझे ऐसी कोई प्रॉब्लम देखने को नहीं मिली। अगर ऐसी कोई प्रॉब्लम देखने को मिलती है तो फ्यूचर में मैं आपको अपडेट कर दूंगा वीडियो के माध्यम से। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि आपको वीडियो का नोटिफिकेशन मिल जाए। और इस फोन के ऊपर किसी और टॉपिक के ऊपर वीडियो चाहिए तो आप मुझे कमेंट कर देना, दिल खोल के कमेंट करना, कमेंट बॉक्स खुला है। बाकी एक मैं आपको काम की बात बताऊं कि इसका ऑफर एक चल रहा है बहुत ही अच्छा। ऑफलाइन मार्केट में ऑफर बहुत ही अच्छा चलता है। यहाँ पर अगर आपके पास एच डी एफ सी का क्रेडिट कार्ड या फिर डेबिट कार्ड है तो आपको पाँच हज़ार तक का डिस्काउंट मिलेगा। एंड अगर आप बाहर से ऑफलाइन से मार्केट से परचेस करते हैं तो आपको यहाँ पर अपग्रेड ऑफर भी देखने को मिलेगा। आपके पास जो भी स्मार्टफोन है उसका ई एम आई नंबर वगैरह आपको देना होता है। ई एम आई नंबर देने के बाद वो अपग्रेड ऑफर लगा देते हैं, उसमें आपको पाँच हज़ार का डिस्काउंट मिल जाएगा। तो इस तरीके से आप टोटल दस हज़ार तक का डिस्काउंट उठा सकते हैं। मैंने भी सेम इसी प्रोसीजर को फॉलो किया एंड मैंने दस हज़ार रुपये बचाए। बात करें कि आज की डेट में इस स्मार्टफोन को खरीदना चाहिए या फिर नहीं खरीदना चाहिए, तो मेरे हिसाब से तीस हज़ार के अंदर ये स्मार्टफोन जो है ये पूरी फ्लैक्सी लेवल वाली फीलिंग देता है एंड सारे फीचर्स भी आपको देखने को मिल जाते हैं। तो नो डाउट ये डील मुझे काफ़ी अच्छी लगी और अभी इस वक्त जो इसका प्राइस चल रहा है वो बहुत ही अच्छा है, तो आप ले सकते हैं। सो I hope कि आप सभी को हमारी वीडियो अच्छी लगी होगी। वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो कर देना लाइक एंड चैनल को करना सब्सक्राइब। मिलते हैं किसी दूसरी वीडियो के साथ, तब तक be safe and be healthy.